दोस्तों आज दिनांग 28-10 दुआरे किसको हमने ये बेबी रेट सिनेक पगड़ा है ये एक घर के बाथ रूम आए गया दा गरवाले काफी परसांत है उन्होंने हमें कॉल की और हमने जाकर इस बेबी रेट सिनेक का रेस्कुलिक किया है जिसको आम बोचल के भास में घोड़ा पचाड़ी बोलते हैं बहुत ही सुन्दर मटमेले रंग का साफ है और बहुत ज़्यादों गुसेल और आकरामेक परजाती होती है लेकिन दोस्तों ये जहर रहित होती है नॉन मेलमस तो चले दोस्तों रिलीज करते हैं इस बहुत ही है आपकी भी जान बचे और साफ की भी चले दोस्तों अगर ये दोस्तों बहुत ही सुन्दर गोड़ा पचाड़ साप जिसको धामन भी होते हैं और इसको जो है पकड़ मानने वारा साफ भी होते है देखिए छोड़ा साब है लेकिन कितनी जटिल पकड़ इसने अंगुठ के बारे में एक बहुत परानी कहावत पर चले थे कि ये जो है गाए और घोड़े के पाओ में बंद मारकर उनका दूद पी लेता है लेकिंग दोस्तों ये कहावत पूर दरह से मिथ्या है जूट है इसमें कोई भी सच्चा नहीं है हाँ ये सच्च है किसी विक्तिने कभी इन सापों को गाओं के या घोड़ों के पाओं में पकड़ मारता हुए दिखा हुगा जिसे की नहीं बिमारती है लेकिंग ये दूद पीता है उनका ये गलत है बहुत ही सुने साथ है अब इसका हम छोड़ता है और चलिए प्रेवस्त कि है कि अबिद्या शोड़ के लगें है यह देखे दोस्तों यह भागने के लिए च्ट पड़ा रहा है और बस त्यारे भागने के लिए बहुत गुस्से में आई है यह कह रहा है कि मुझे आप लोगों ने क्यों पकड़ रखा है लेकिन यह यह नहीं जानता कि हमने इसको उस घर से पकड़कर इसकी जान ही बचाई है यहां पर यह आ गया था वह नहीं लोग इसको मार देते हैं लेकिन यह जानवर यह चीज़ को नहीं समझता हमारों देश से सफल हुआ हमने एक और जानवर की जान बचाई है एक सापकी जो बहुत ही सुन्दर है जिसके पारे में लोग नहीं जानते कि यह कितनी कीमती चीज़ होती है जंगल में और हमारे जीवन में इसका क्या एहमित है क्या रोल है दोस्तो इस सांप की जो आँखे होती है बहुत ही सुन्दर होती है बड़ी बड़ी बिली की तरह इसकी आँखे होती है नाम है इसका रैट सिनेक और दोस्तो यह देखिए इसके सल्क इसके सरी पबनीवी यह पट्टी देखिए जो आधी तो कत्थी है और जिसे आप इसके सर पीला खलका सफेद और क्रीम कलर और जो है कई बाई यह हरा भी होता है दोस्तों बहुत ही सुन्दर साफ है दोस्तों यह इसका नाम है रैट सिनेक चले दोस्तों रिलीज करते हैं इस बहुत ही सुन्दर बेबी रैट सिनेक को काफी देर हो गई है इसके बारे में काफी कुछ बता दिया आपको चलिए कर दो